Chanakya IAS Academy में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं डीपफेक टेक्नोलॉजी के बारे में, जो कि डीपफेक वीडियोस की वजह से चर्चा में बना हुआ है। भारतीय अभिनेत्री रश्मिका मंदाना के एक वायरल वीडियो ने डीपफेक पर बहस छेड़ दी है। 6 नवंबर को मंदाना का एक वीडियो वायरल हुआ जो कि उनका था ही नहीं। यह वीडियो social media influencer Zara Patel का था, जिसे एडिट करके ज़ारा पटेल के चेहरे को रश्मिका मंदाना के चेहरे से रिप्लेस कर दिया गया था। इस वीडियो के सामने आने के बाद केंद्रीय मंत्री राजीव चंद्रशेखर ने कहा कि डीपफेक वीडियो गलत सूचना का सबसे खतरनाक रूप है। ऐसे वीडियोस पर सोशल मीडिया कंपनियों की जवाबदेही तय होनी चाहिए। अमिताभ बच्चन ने भी वीडियो को शेयर करते हुए कहा कि इस पर कानूनी कार्रवाई होनी चाहिए। रश्मिका मंदाना का यह वायरल डीपफेक का सबसे बड़ा ताज़ा उदाहरण है। आखिर डीपफेक क्या है और इसे पहचानने का तरीका क्या है? बहुत ही आसान भाषा में कहें तो डीपफेक एक एडिटेड वीडियो होता है जिसमें किसी अन्य के चेहरे को किसी अन्य के चेहरे से बदल दिया जाता है। डीपफेक वीडियोस इतने सटीक होते हैं कि आप इन्हें आसानी से पहचान नहीं सकते। ताज़ा उदाहरण के लिए आप रश्मिका मंदाना के वीडियो को देख सकते हैं। यदि ज़ारा पटेल का असली वीडियो सामने नहीं आता तो कोई भी यकीन कर लेता कि यह वीडियो रश्मिका का ही है। किसी भी इंसान का डीपफेक वीडियो बनाया जा सकता है। डीपफेक वीडियो बनाने के लिए आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और मशीन लर्निंग की मदद ली जाती है। अब हम बात करेंगे डीपफेक टेक्नोलॉजी के बारे में। डीपफेक शब्द डीप लर्निंग और फेक के मेल से बना हुआ है। डीपफेक टेक्नोलॉजी की मदद से किसी दूसरे की फोटो या वीडियो पर किसी सेलिब्रिटी वीडियो के फेस के साथ फेस स्वैप कर दिया जाता है। ये देखने में बिल्कुल असली वीडियो या इमेज की तरह ही दिखती है। यह टेक्नोलॉजी ऐसी एल्गोरिदम और पैटर्न को लर्न करती है जिसका इस्तेमाल मौजूदा इमेज या वीडियो में हेर फेर करके उससे और ज़्यादा रियल बनाने में किया जाता है। इससे बनी वीडियो और इमेज पर लोग आसानी से भरोसा भी कर लेते हैं। ये टेक्नोलॉजी जनरेटिव एडवर्सरियल नेटवर्क का इस्तेमाल करती है जिससे फेक वीडियो और इमेज बनाए जाते हैं। अगर इसकी शुरुआत की बात करें तो डीप फेक शब्द पहली बार 2017 के अंत में एक रेडिट यूजर द्वारा बनाया गया था, जिसने अश्लील वीडियो पर मशहूर हस्तियों के चेहरे को सुपर इम्पोज करने के लिए डीप लर्निंग टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया था।
2018 तक ओपन सोर्स लाइब्रेरी और ऑनलाइन शेयर किए गए ट्यूटोरियल की बदौलत टेक्नोलॉजी इस्तेमाल में आसान हो गई थी। बाद के 2020 के दशक में डीप फेक अधिक परिष्कृत हो गया और उसका पता लगाना भी कठिन हो गया। अब हम बात करेंगे कि डीप फेक वीडियोस को कैसे पहचानें। इस तरह के फोटोज वीडियोस को पहचानना आसान तो नहीं है, लेकिन नामुमकिन भी नहीं है। इन्हें पहचानने के लिए आपको वीडियोस को बहुत ही बारीकी से देखना होगा। खास तौर पर चेहरे के एक्सप्रेशंस, आंखों के मूवमेंट और बॉडी स्टाइल पर ध्यान देना होगा। इसके अलावा बॉडी कलर से भी आप इसे पहचान सकते हैं। आमतौर पर ऐसे वीडियोस में चेहरे और बॉडी का कलर मैच नहीं करता है। इसके अलावा लिप सिंकिंग से भी इस तरह के वीडियोस की पहचान की जा सकती है। कुछ प्लेटफॉर्म AI जनरेटेड कंटेंट के लिए वाटरमार्क या अस्वीकरण जोड़ते हैं कि कंटेंट AI से जनरेट किया गया है। हमेशा ऐसे निशान या डिस्क्लेमर को ध्यान से चेक करें। इसके अलावा आजकल बहुत सारे AI टूल मौजूद हैं जो AI जनरेटेड कंटेंट को आसानी से पकड़ सकते हैं। AI और नॉट, हाई मॉडरेशन जैसे कई AI टूल भी काम में आ सकते हैं जो AI जनरेटेड कंटेंट का पता लगा सकते हैं। डीपवेयर स्कैनर एक ऐसा टूल है जिसकी मदद से आप किसी इमेज या वीडियो को डीप फेक पता लगाने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा भी ढेरों टूल ऑनलाइन उपलब्ध है। अब हम बात करेंगे डीप फेक वीडियोस बनाने पर सजा के प्रावधान के बारे में। यदि आप मजाक में किसी का डीप फेक वीडियो बनाते हैं और शेयर करते हैं तो आपके खिलाफ आईपीसी की धारा के तहत कार्रवाई हो सकती है। भारी जुर्माना भी लगाया जा सकता है। इसके अलावा यदि किसी की छवि खराब होती है तो आपके खिलाफ मानहानि का भी मामला बनेगा। इस मामले में सोशल मीडिया कंपनियों के खिलाफ भी आईटी नियमों के तहत कार्रवाई हो सकती है। शिकायत के बाद 36 घंटे के अंदर सोशल मीडिया कंपनियों को अपने प्लेटफॉर्म से इस तरह के कंटेंट को हटाना होगा। इसके साथ ही आज का ये वीडियो यहीं पर समाप्त होता है। हम फिर मिलेंगे एक नए विषय के साथ। आप हमारे YouTube चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद। Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.